दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। टीवीएस कंपनी ने प्रॉब्लम की सॉल्यूशन दे दिया है। आपका गाड़ी पे जो प्रॉब्लम हो रहा था वो बिल्कुल भी सॉल्व हो जाएगा। दोस्तों वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा ताकि आप लोगों को पूरा पता चल सके कैसे आपको आइडेंटिफाई करना है, प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगा आपका गाड़ी का। दोस्तों एप्लीकेबल मॉडल जो है Jupiter, Jupiter 125, Ntorq, Zest, Raider, Radeon, Star City plus and Sports. Complain है सामने और पीछे का brake noise. दोस्तों रेड मार्किंग पोजीशन को ध्यान से देखिएगा। ब्रेक शू का जो लाइनर है वहाँ पे ग्लॉजीनेस शाइनिंग हो जा रहा था, जिसकी वजह से ब्रेक प्रेस करने से वहाँ से एबनॉर्मल सा आवाज़ आ रहा था। इसीलिए ब्रेक शू को प्री मॉडिफाइड किया गया था। S K grade S F nine M one star marking किया गया था और मटेरियल को भी चेंज किया गया था, लेकिन ब्रेक शू का जो नॉइस फिर भी सॉल्व नहीं हुआ है। इसीलिए टीवीएस कंपनी ने फिर से ब्रेक शू को पोस्ट मॉडिफाइड किया गया है। रेड मार्किंग पोजीशन को ध्यान से देखिएगा। आइडेंटिफिकेशन मार्क जो है लाइनर की एंड पोजीशन पे स्टार मार्क के जगह हैज मार्किंग देखने को मिल जाएगा और ब्रेक शू पे ए एन एल का भी ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगा। ये मॉडिफाई ब्रेक शू लगाने पे आपका गाड़ी का सामने और पीछे का जो ब्रेक प्रेस करने से आवाज़ आ रहा था वो बिल्कुल भी सॉल्व हो जाएगा, आपका आवाज़ नहीं रहेगा। दोस्तों वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। अभी मैं आप लोगों को ब्रेक शू को अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा क्या होता है। दोस्तों ब्रेक को प्रेस करने से एबनॉर्मल सा आवाज़ निकल रहा था, गाड़ी चलाने पे ठीक हो जाता था, फिर से ये प्रॉब्लम दोबारा आ जा रहा था। गाड़ी अगर सुबह निकलता है तो ब्रेक प्रेस करने से वो आवाज़ आता है। अगर देर तक कहीं पे गाड़ी खड़ा रहने के बाद तो गाड़ी को ड्राइव करने से भी वो एबनॉर्मल सा brake noise आता है। ये जो प्रॉब्लम है आपको चिंता करने का कोई ज़रूरत नहीं है। टीवीएस कंपनी ने इसका सॉल्यूशन दे दिया है। अभी आपको ब्रेक शू चेंज करने के दौरान ध्यान से देख लीजिएगा हैज मार्किंग या ए एन एल का ब्रांडिंग ब्रेक शू में लगा है कि नहीं। अगर आपका ब्रेक में आवाज़ आ रहा है तो तुरंत मॉडिफाई ब्रेक शू को लगाए और आवाज़ को बंद करें। ये ब्रेक शू दोस्तों आपको टीवीएस की ऑथोराइज सर्विस पॉइंट में देखने को मिल जाएगा। ये जो ब्रेक शू है दोस्तों सारे टीवीएस के मॉडल पे नहीं एप्लीकेबल है, कुछ कुछ मॉडल पे एप्लीकेबल है, जैसे कि Jupiter, Jupiter 125, Ntorq, Zest, Raider, Radeon, Star City plus and Sports vehicle में ये एप्लीकेबल है। इस, इस गाड़ी में दोस्तों आपको प्रॉब्लम मिलेगा, ब्रेक प्रेस करने से सामने या पीछे का ब्रेक का जो आवाज़ है बहुत ही ज़्यादा है, आपको ये ब्रेक शू तुरंत चेंज कर लेना है। अभी मैं दोस्तों आपको ब्रेक शू को अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा कैसे आपको आइडेंटिफाई करना है। दोस्तों ध्यान से देखिएगा, ब्रेक शू का जो पार्ट नंबर है triple one double zero two zero और इसका एम आर पी है दो सौ छत्तीस रुपया। मैन्युफैक्चरिंग डेट है नवंबर 2022। चलो अभी इसको दोस्तों ओपन करते हैं।
ये है दोस्तों प्री modified brake shoe. इसको लगाने से ब्रेक का जो आवाज़ का प्रॉब्लम है वो बिल्कुल भी सॉल्व नहीं होगा। आप देख सकते हो इस ब्रेक की लाइनर की एंड की पोजीशन पे कोई भी मार्किंग नहीं है और यहाँ पे ना एएनएल की कोई ब्रांडिंग की मार्किंग किया गया है, आप देख सकते हो।
अगर आप इस ब्रेक शू को आप अपना गाड़ी पे लगाते हो तो आपका ब्रेक प्रेस करने से आपका गाड़ी पे आवाज़ आएगा, बिल्कुल भी नहीं जाएगा। इसीलिए दोस्तों आपको आइडेंटिफिकेशन मार्किंग चेक करने के बाद ही आपको गाड़ी में ब्रेक शू लगाना है। अभी हम आपको पोस्ट modified brake shoe को अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे। इसका पार्ट नंबर और एमआरपी कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, वो सब सेम ही है। ओनली इसके मैन्युफैक्चरिंग जो डेट है वो चेंज हुआ है, जनवरी 2023 है। चलो दोस्तों इसको ओपन करते हैं।
आप देख सकते हो इस ब्रेक शू में ASK की ब्रांडिंग किया गया है और इसकी ब्रेक शू की लाइनर की एंड की पोजीशन पे हैज मार्किंग किया गया है। आप इसको आराम से आइडेंटिफाई कर सकते हो।
दोस्तों ये पोस्ट मॉडिफाइड ब्रेक शू है, इसका जो आइडेंटिफिकेशन मार्क है दोस्तों, पहले जो यहाँ पे स्टार आता था उसके जगह यहाँ पे हैज मार्किंग आप देख सकते हो। दोस्तों ये ब्रेक शू आपके गाड़ी पे लगा सकते हो। लगाने से आपका गाड़ी का जो ब्रेक प्रेस करने से जो एबनॉर्मल आवाज़ आ रहा था वो बिल्कुल भी सॉल्व हो जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा।
दोस्तों प्री मॉडिफाई और पोस्ट मॉडिफाई का जो ब्रेक शू का लाइनर है वो पूरा डिफरेंस कलर में दिया गया है। आप देख सकते हो दोस्तों पोस्ट मॉडिफाई और प्री मॉडिफाई का जो लाइनर का कलर है वो पूरा मतलब डिफरेंस कलर में दिया गया है। आप इसमें भी आइडेंटिफाई कर सकते हो। दोस्तों वीडियो को अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप इस चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन की प्रेस कर लीजिएगा ताकि ऐसी वीडियो आपके पास आते रहे।